हेलो स्टूडेंट्स, आज हम आपकी इंग्लिश की बुक HONEYSUCKLE का chapter number eight a GAME OF CHANCE study करेंगे। बिफोर यू रीड, पढ़ने से पहले आपसे एक क्वेश्चन पूछा है, have you ever won anything in a lucky dip और any such GAME OF CHANCE? Have you ever won, won means क्या कभी आपने जीता है, विन की थर्ड फॉर्म होती है वॉन। क्या कभी आपने कोई लकी ड्रॉ आपका कोई निकला है, कोई लकी डिप कोई आपका इनाम निकला है, और एनी सच गेम, कोई किसी भी ऐसे GAME OF CHANCE में कभी क्या आपने कोई इनाम जीता है? Do you like such games, क्या आपको ऐसे गेम्स पसंद हैं? Now start, let's start the lesson, a GAME OF CHANCE. Every year on the occasion of Eid there was a fair in our village. हर साल ईद के ओकेजन, ओकेजन का मतलब होता है मौका, हर साल ईद के मौके पर हमारे गांव में एक फेयर लगता था। फेयर का मतलब होता है बच्चों मेला। Eid was celebrated only one day but the fair lasted many days. जो ईद थी वो तो एक ही दिन के लिए होती थी, लेकिन जो मेला होता था इट लास्टेड मैनी डेज, वो कई दिनों तक चलता था। Tradesmen from far and wide came there with all kinds of goods. Tradesmen, tradesmen का मतलब होता है जो दुकानदार, शॉपकीपर्स होते हैं, जो अपना गुड्स, गुड्स मतलब जो अपना सामान, सेल मीन्स बेचते हैं। शॉपकीपर और people who have goods to sell, जो अपना सामान बेचने आते हैं व्यापारी, उन्हें इंग्लिश में बोलते हैं हम tradesman. From far and wide, far and wide means दूर दूर से यहाँ पर आते थे मेले में, with all kinds of goods. All kinds of goods means हर तरह तरह का उनके पास गुड्स मीन्स सामान होता था। गुड का यहाँ पे मतलब है सामान। ऑल काइंड्स ऑफ गुड्स के साथ जो ट्रेड्समैन होते थे वो उस मेले में आते थे अपने जो गुड्स होती थी उसको बेचने के लिए। All kinds of goods to sell, उन्हें बेचने के लिए। You could buy anything from a small pin to a big buffalo. आप उस मेले में कोई भी चीज़ खरीद सकते थे। एनीथिंग, बाय मीन्स खरीदना, एनीथिंग मीन्स कुछ भी। फ्रॉम अ स्मॉल पिन, चाहे एक छोटी सी छोटी पिन हो, चाहे कोई बड़ी से बड़ी बफेलो, बफेलो मीन्स भैंस हो, यानी कि एक छोटी से छोटी पिन भी उस मेले में मिलती थी और बड़ी से बड़ी बफेलो भी आपको उस मेले में मिल सकती थी। अब हमारा paragraph number second, uncle took me to the fair. जो ये स्टोरी सुना रहा है, एक बच्चा आपको सुना रहा है, वो बोलता है uncle took me to the fair, जो मेरे अंकल थे वो मुझे इस मेले में ले गए। भैया who worked for us at home came with us. एक और कैरेक्टर है स्टोरी का, भैया जो घर पे हमारे लिए काम करता था वो भी हमारे साथ आया। He also came with us. There was a big crowd at the fair. जो मेला था वहाँ पे बहुत ज़्यादा भीड़ थी। Uncle was leading us to the crowd when he met a few of his friends. जो अंकल थे वो हमें भीड़ में से लीड कर रहे थे, मीन्स भीड़ में से निकालते हुए ले जा रहे थे। क्राउड का मतलब होता है भीड़, और लीडिंग अस मतलब कि वो हमें दिखा रहे थे, रास्ता दिखा रहे थे, भीड़ में से निकाल रहे थे। When he met a few of his friend, तभी उसे जो अंकल थे उन्हें अपने कुछ फ्यू मीन्स कुछ अपने फ्रेंड्स दोस्त मिल गए। मीट की सेकंड फॉर्म होती है मेट, तो उनको अपने कुछ दोस्त मिल गए। And they wanted him to spend some time with them. और जो अंकल थे वो चाहते थे अपने दोस्तों के साथ, जो उनके अंकल के दोस्त थे वो चाहते थे कि अंकल कुछ टाइम हमारे साथ गुजारे। अपने दोस्तों से वो मिल गए तो उसके दोस्त उन्हें चाहते थे कि कुछ टाइम वो अंकल हमारे साथ गुजारे।
अंकल आस मी, अंकल ने मुझसे पूछा, आस्क का मतलब होता है पूछना, whether I would like to look around the fair with भैया टिल he came back. क्या जब तक भैया वापस नहीं आ, जब तक मैं वापस नहीं आ जाता, क्या तुम भैया के साथ, अ, मेला देख लोगे? Look around the fair with भैया, तुम भैया के साथ मेला घूम लोगे? I was happy to do that. मुझे ऐसा करने में बहुत खुश हो गया कि हाँ अंकल जा रहे हैं, मैं आराम से घूमूंगा। I was happy to do that. Uncle warn me, लेकिन अंकल ने मुझे वार्निंग दी। वार्निंग का मीनिंग होता है चेतावनी देना, वार्न करना। He warn me neither to buy anything not to, to, not to go too far out while he was away. ना तो तुम कुछ खरीदना, नाइदर टू बाय एनीथिंग। यहाँ पे बच्चों दो वर्ड्स आए हैं, एक होता है नाइदर और एक होता है नॉर। नाइदर और नॉर, ये दोनों कंजक्शंस एक साथ, अ, इस सेंटेंस में आई हैं। नाइदर मीन्स ना, नहीं, ना तो तुम ये करोगे, नॉर मीन्स ना तो तुम वो करोगे। सो नाइदर और नॉर का यूज़ भी आप समझें। Neither to buy anything not to go too far out while he was away. ना तो तुम कुछ खरीदना और ना ही टू फार मीन्स बहुत दूर मत जाना जब तक मैं, मैं, मैं नहीं आ जाता। वाइल he was away, यहाँ पे ही कौन है? अंकल। जब तक मैं यहाँ से जा रहा हूँ, दूर हूँ मैं, तब तक ना तो तुम कोई चीज़ खरीदना और ना ही तुम बहुत दूर जाना। I promise that I would wait for him. मैंने अपने अंकल से प्रॉमिस करा, हाँ मैं आपका क्या करूँगा, इंतज़ार करूँगा। पैराग्राफ नंबर फोर, भैया and I went from shop to shop. एक दुकान से दूसरी दुकान पर हम जा रहे थे। There were many things, many things, बहुत सारा चीज़ें थी। I would have like to buy, जो मैं चाह रहा था खरीदना, but I waited for uncle to return. लेकिन मैं अंकल का वेट कर रहा था वापस आने का अंकल की, जब तक अंकल वापस नहीं आएंगे मैं कोई चीज़ नहीं खरीदूंगा। Then we came to what was called the lucky shop. फिर घूमते घूमते हम एक जगह पहुँचे जिस दुकान का नाम था लकी शॉप। बहुत इंपॉर्टेंट है ये पॉइंट, ध्यान रखना है। उस शॉप का नाम था lucky shop. The shopkeeper was neither young nor nor old. जो उस दुकान का शॉपकीपर था, जो दुकानदार था, ना तो वो यंग था ना वो बूढ़ा था, ना तो बहुत ज़्यादा जवान था ना वो बूढ़ा था। Neither young nor old. He was a middle age man. वो एक मिडल एज, बीच की एज का व्यक्ति था। मिडल एज मीन्स ना तो ज़्यादा बूढ़ा था ना वो ज़्यादा जवान था। He seemed neither too smart nor too lazy. ना तो वो ज़्यादा स्मार्ट था ना ही वो बहुत आलसी था। ऐसा लग रहा था उसको देख के, सीम्ड मतलब होता है ऐसा लग रहा था कि ना तो वो ज़्यादा स्मार्ट है और ना ही वो ज़्यादा लेजी है। Neither too smart not too lazy. He wanted everybody to try their luck. वो हर किसी को अपना लक ट्राई करने के लिए वो चाहता था हर कोई अपना लक ट्राई करे। There were disc on the table with numbers from one to ten facing down. Table के ऊपर कुछ डिस्क पड़ी थी। डिस्क आप समझ लीजिए कोई एक गत्ता पड़ा था जिसके ऊपर कुछ लिख रखा था। डिस्क पड़ी हुई थी टेबल के ऊपर और उस पर नंबर्स लिखे हुए थे एक से लेकर टेन तक, फेसिंग डाउन। और सबका जो चेहरा था, उनका जो फेस था वो नीचे की तरफ था, यानी कि जिसमें नंबर लिखे थे वो, वो, वो साइड नीचे की तरफ थी। All you had to do was to pay fifty paisa, pick up any six disc, add up the number on the disc and find the total. हमें क्या करना होता था, पचास पैसे देने होते थे और हम कोई भी छः डिस्क, सिक्स डिस्क, हम उसमें से कोई भी छः डिस्क अपनी मर्जी की पिकअप मीन्स उठा लेते थे। पिकअप मीन्स उठाना, फिर उन डिस्क के ऊपर नंबर लिखे होते थे, मान लीजिए किसी पर एक लिखा है, किसी पर चार लिखा है, किसी पर पाँच लिखा है, तो उनको हम एडअप कर देते थे, उन नंबर्स को हम जोड़ देते थे। उन नंबर्स को जोड़ने के बाद क्या होता था कि फाइंड द टोटल, फिर टोटल निकालते थे कितना आता था। And the article mark with that number was yours. और बहुत सारे वहाँ पे आर्टिकल्स में सामान था जिन पे अलग अलग नंबर पड़े हुए थे, किसी पे फाइव था, किसी पे सिक्स था। तो जो आपका टोटल आता था, मान लीजिए आपका टोटल फाइव आया, तो जो फाइव नंबर का जो आर्टिकल था वो तुम्हारा हो जाता था। The article mark with that number was yours. ये गेम था उस लकी शॉप पर। अब वहाँ पर जो जो बच्चा है वो उस, उस देख, देख रहा है कि लोग वहाँ पर आ रहे हैं, तो सबसे पहले वहाँ पर कौन आता है, एक ओल्ड मैन आता है। एंड ओल्ड मैन उसने फिफ्टी पैसे दिए, पचास पैसे दिए एंड सिलेक्टेड सिक्स डिस्क, और उसने छः डिस्क को सिलेक्ट कर लिया। He added up the numbers on them and found the total was fifteen. उसने क्या करा, नंबर्स ऐड करे और देखा कि टोटल कितना आ रहा है, फिफ्टीन आ रहा है। He he was given the article marked. फिर उसे क्या दे दिया गया, एक आर्टिकल दे दिया गया। आर्टिकल मीन्स एक सामान दे दिया गया। मार्क मीन्स जिसके ऊपर क्या लिखा हुआ था, उसके ऊपर लिखा हुआ था नंबर फिफ्टीन। जिसके ऊपर नंबर फिफ्टीन लिखा हुआ था वो वाला आर्टिकल उसे, वो वाला सामान उसको दे दिया। और वो चीज़ क्या थी, which was a beautiful clock, बहुत ही सुंदर क्लॉक। आपको ध्यान रखना है, ओल्ड मैन आया, सबसे पहले उसने क्या क्या चीज़ उसे मिली, उसने क्या चीज़ जीती, एक ब्यूटीफुल क्लॉक, एक सुंदर सा क्लॉक जीता। But the old man did not want a clock, लेकिन जो ओल्ड मैन था उसको क्लॉक नहीं चाहिए था। तो shopkeeper obliged him by buying it back for fifteen rupees. तो शॉपकीपर ने क्या कहा, बहुत अच्छा बना वो, उसको अब्लाइज करा, मीन्स हम किसी पे कुछ एहसान करते हैं या किसी को हेल्प करते हैं, तो उसको अब्लाइज कर दिया शॉपकीपर ने, उससे पंद्रह रुपये में वो जो क्लॉक था वो खरीद लिया। The old man went away very pleased, और जो ओल्ड मैन था वो बहुत खुश हो गया। प्लीज्ड मीन्स वेरी हैप्पी, बहुत खुश होकर वो वहाँ से चला गया। वेंट अवे मीन्स वहाँ से वो चला गया। Then a boy a little older than I tried his luck. फिर एक लड़का आया a little older than I, जो थोड़ा सा मुझसे बड़ा था, ट्राइड his luck, उसने भी अपनी किस्मत आजमाई। He got a comb worth twenty five paisa. उस लड़के ने क्या क्या जीता, उसने कॉम, कॉम क्या होती है, कंघी, उसने कंघी जीती जो कि पच्चीस पैसे की थी। The shopkeeper look neither happy nor sad. जो शॉपकीपर था ना तो वो खुश नजर आ रहा था ना उदास नजर आ रहा था। He bought the comb from the boy for twenty five paisa. उसने वो कंघी भी उस लड़के से पच्चीस पैसे में खरीद ली। The boy tried his luck again. फिर से उस लड़के ने अपनी किस्मत आजमाई। ट्राई his luck, किस्मत आजमाने के इंग्लिश में बोलेंगे try his luck. He now got a fountain pen. अब सेकंड टाइम उसको क्या मिला बॉय को, उसको एक फाउंटेन पेन मिला। एक पेन होता है इंक जिसमें डलती है, उसे फाउंटेन पेन बोलते हैं। वर्थ थ्री रुपीज़। वो पेन कितने का था, तीन रुपए का। Then he tried a third time. फिर तीसरी तीसरी बार उसने अपनी किस्मत आजमाई, third time, and he got a wrist watch. Wrist watch क्या होती है, जो कलाई पर बांधने वाली घड़ी होती है, जो हाथ पे बांधने वाली घड़ी होती है। Worth twenty worth twenty five rupees. वो घड़ी कितने की थी, ट्वेंटी फाइव रुपीज़ की थी। When he tried again, फिर से उसने ट्राई किया, and he got a table lamp. फिर उसे क्या मिला, टेबल लैम्प मिला, worth more than ten rupees, जो कि दस रुपये से भी उसकी ज़्यादा कीमत थी। यहाँ पर एक वर्ड बार बार आ रहा है वर्थ। वर्थ मीन्स होता है उस चीज़ की कितनी कीमत है।
The boy was happy and went away with a smile and good deal of cash. वो लड़का खुश हो गया और मुस्कुराता हुआ वहाँ से चला गया and a good deal of cash, और बहुत सारा अपने पास कैश, कैश मीन्स पैसे लेके, मनी लेकर वो वहाँ से चला गया। तो बहुत इंपॉर्टेंट पैराग्राफ था, तो इसमें आपसे क्वेश्चन पूछ सकते हैं कि जो बॉय था उसने क्या क्या खरीदा, तो आप याद रखेंगे उसने कॉम्ब ट्वेंटी फाइव पैसा की कॉम्ब, उसके बाद उसने, उसने फिर से अपना लक ट्राई किया, फिर उसने fountain pen worth three rupees का एक जीता उसने, फिर थर्ड टाइम उसने wrist watch twenty five rupees की और एक table lamp worth ten rupees. ये आपको याद रखने हैं, ये क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जाता है आपसे ज़्यादातर। Now we come to paragraph seven. I wanted to try my luck too, मैं भी अपनी किस्मत आजमाना चाहता था। I looked at भैया, मैंने भैया की तरफ देखा। ही एनकरेज मी, एनकरेज का मतलब होता है प्रोत्साहन देना किसी को, हाँ हाँ ठीक है ठीक है तुम भी खेल लो, किसी काम को करने के लिए किसी को बढ़ावा देना। तो मैंने भैया की तरफ देखा तो भैया ने भी मुझे उकसा दिया, एनकरेज कर दिया। I paid fifty पैसा, मैंने भी पचास पैसे दिए एंड टुक सिक्स डिस्क, और मैंने भी छः डिस्क ले ली। My luck was not too good, लेकिन मेरा जो भाग्य था वो ज़्यादा अच्छा नहीं था। I got two pencils, मुझे क्या मिला, मुझे दो pencils milli. The shopkeeper bought them from me twenty five paisa, shopkeeper ने वो पेंसिल मुझसे पच्चीस पैसे में खरीद ली। I tried again, मैंने फिर से ट्राई करा। This time I got a bottle of ink, मुझे इंक की एक बॉटल मिली ऑफ लिटिल वैल्यू, जो कि बहुत ही कम वैल्यू की थी, बहुत ही कम पैसों की थी। The shopkeeper bought that too from twenty five paisa, shopkeeper ने वो भी मुझसे पच्चीस पैसे में खरीद ली। I took a chance for the third time, still luck was not with me. अब मैंने तीसरी बार अपना लक ट्राई करा, आई टुक अ चांस, तीसरी बार मैंने चांस ट्राई लिया, आपके लेसन का नाम भी GAME OF CHANCE है। मैंने तीसरी बार चांस लिया तो जो लक था, अभी भी मेरी जो किस्मत थी वो मेरे साथ नहीं थी। I had hopes of winning a big prize, मुझे उम्मीद थी, होप मीन्स उम्मीद थी, आशा थी कि मैं विन मीन्स जीतूंगा, बड़ा सा एक प्राइज जीतूंगा। And continue to try my luck again and again, और बार बार मैं अपना लक ट्राई करता रहा। पेइंग फिफ्टी पैसा ईच टाइम, और हर बार मैं पचास पैसे देता रहा। But every time I got a trifle, very important word आपके एक चैप्टर में आया है, इसका नाम है ट्राइफल। ट्राइफल का मतलब होता है कोई भी चीज़ जिसकी बड़ी ही कम वैल्यू हो, मामूली सी जिसकी कीमत हो। तो मैं बार बार अपना लक ट्राई करता रहा, but every time I got a trifle, मुझे हमेशा एक ट्राइफल, मामूली मामूली चीज़ें मिलती रही जिनकी बहुत ही लिटिल वैल्यू थी, बहुत ही कम कीमत थी। वर्ड याद रखेंगे सब बच्चे, trifle. At last I was left with only twenty five paisa, और लास्ट में सिर्फ मेरे पास पच्चीस पैसे बच गए। Again the shopkeeper showed his kindness, फिर से शॉपकीपर ने अपनी दया दिखाई। I, he said I could either play, उसने मुझसे, शॉपकीपर ने क्या मुझसे बोला, I could either play, या तो मैं खेल सकता हूँ वंस मोर, एक बार और खेल सकता हूँ विद ट्वेंटी फाइव पैसा, कि पच्चीस पैसे में मैं एक बार और खेल सकता हूँ, और settle the account then and there, और या वहीं पे अपनी जो बात थी वहीं पे सारा अकाउंट वहाँ पे वहीं अपना ख़त्म कर देता। मेरे को उसने दो मौके दिए, मतलब उसने मुझे दो ऑप्शन दिए, चाहे तो आप पच्चीस पैसे में एक बार और खेल लो या यहीं पर बात ख़त्म कर लो, सेटल कर लो अपने अकाउंट को। I played again and, लेकिन मैंने क्या डिसाइड करा, मैंने फिर से खेला and the last twenty five paisa also disappear, जो पच्चीस पैसे मेरे पास बच गए थे वो भी गायब हो गए, वो भी मैंने हार लिए, डिसअपियर्ड मीन्स खो गए, वो भी मेरे गायब हो गए। People were looking at me, लोग मेरी तरफ देख रहे थे। Some were laughing at my bad luck, कुछ लोग तो मेरे बैड लक की त-, मेरी बुरी किस्मत को देखकर मुझ पर हंस रहे थे, लाफिंग मीन्स हंस रहे थे। But none showed any sympathy, लेकिन किसी ने मुझ पर सिंपैथी मीन्स दया नहीं दिखाई।
भैया and I went to the place where uncle had left us and waited for him to return. मैं और भैया उसी जगह चले गए जहाँ अंकल हमें छोड़कर गए थे और मैं उनके वापस आने की वेट करने लगा। Presently he came, he looked at me and said, वो आए, उसने मेरी तरफ देखा और बोले, Rashid you look upset, what is the matter. अब स्टोरी में पहली बार जो बॉय है उस लड़के का नाम क्या है, रशीद। रशीद तुम बहुत अपसेट नजर आ रहे हो, तुम बहुत उदास सैड नजर आ रहे हो। Upset means sad, what is the matter, what is the matter means क्या बात है, अंकल ने मुझसे पूछा। I did not say anything, मैंने कुछ नहीं कहा। भैया told him what had happened, भैया ने सब कुछ बता दिया उन्हें क्या हुआ था। What had happened means क्या हुआ था। अब जो अंकल थे ना तो वो मुझे देखकर, ना तो इस बात से वो एंग्री हुए, नाराज़ हुए, ना वो उदास हुए। The uncle was neither angry not sad, ना तो वो नाराज़ हुए ना वो उदास हुए। He smiled and patted me, वो मुस्कुराए और उन्होंने पैटेड का मतलब होता है थपथपा देना, उन्होंने जो मेरी पीठ थी उसे थपथपा दिया। He took me to a shop and bought me a, वो मुझे उस दुकान पर ले गए एंड एक दुकान पर ले गए, वो मुझे एक दुकान पर ले गए एंड बॉट मी आ, और उन्होंने मुझे क्या खरीद कर दिया, he bought me a beautiful umbrella, उन्होंने मुझे एक सुंदर सा अम्ब्रेला खरीद कर दिया, छाता खरीद कर दिया, बिस्किट्स खरीद के दिए, स्वीट्स मिठाई खरीद के दी and some other little gifts, और कुछ छोटे छोटे और गिफ्ट्स मुझे लेकर दिए। Then we return home, फिर हम घर वापस आ गए। Back home uncle told me that the lucky shop man had made fool of fool of me. घर आते से वापस आते समय बैक होम जो अंकल थे उन्होंने मुझे बताया कि जो लकी शॉप का वो जो आदमी था उसने मेरा बेवकूफ़ बनाया है, he made a fool of me. तो नो अंकल, मैंने कहा no uncle, I said it was just my bad luck. नहीं अंकल ऐसी बात नहीं है, ये तो मेरे बैड लक था, ये तो ये तो मेरी किस्मत खराब थी। No my boy said uncle, it was neither good luck nor bad luck. Uncle ने मुझे समझाया नहीं बेट, नो my boy, ना तो वो बैड लक था, ना तो वो बुरा लक था, ना ही वो गुड लक था। Neither good luck not bad luck, ना तो अच्छी किस्मत थी ना तुम्हारी किस्मत खराब थी। But uncle I said I saw an old man getting a clock and a boy getting two or three costly thing. लेकिन अंकल उसी दुकान पर मैंने एक बूढ़े आदमी को एक क्लॉक लेते हुए देखा था, एक बॉय को टू और थ्री कॉस्टली थिंग, दो और तीन बड़ी महँगी चीज़ें भी उस लड़के ने जीती थी। मेरी ही किस्मत खराब थी। तब मेरे अंकल ने जवाब दिया, you don't know child, बच्चे तुम नहीं जानते। Uncle said they they were all friends of the shopkeeper. वो सब जो बूढ़ा आदमी था और वो जो लड़का था वो सब शॉपकीपर के फ्रेंड्स थे, वो सब शॉपकीपर्स के फ्रेंड्स थे। They were playing tricks on you, they were playing tricks to tempt you to try your luck. Very important line. वो तुम पर ट्रिक्स, चाल चल रहे थे तुम्हारे साथ। प्लेइंग ट्रिक्स का मतलब होता है चाल चलना, टू टेम्प्ट you. Tempt का मतलब होता है किसी को लालच देना, टू टेम्प्ट you, किसी का मन को ललचवाना कि हम जैसे जैसे बड़े बूढ़े आदमी के बहुत अच्छे अच्छे गिफ्ट निकले तो हम वहाँ देख खड़े हुए देख रहे हैं तो हम सोच रहे हैं अरे इसके तो बहुत अच्छे गिफ्ट निकले हैं, चलो हम भी खेल लेते हैं। टेम्प्ट का मतलब होता है किसी को लालच देना। तो वो उन्होंने चाल चली तुम्हें लालच देने के लिए जिससे तुम भी अपना लक ट्राई करो।
They wanted your money, उन्हें तुम्हारे पैसे चाहिए थे, एंड they got it, और उन्हें वो मिल गए। Now forget about it, अब इसके बारे में फॉरगेट मतलब भूल जाओ, फॉरगेट मीन्स भूल जाना। And don't tell anybody of your bad luck और योर फुलिशनेस, और कभी किसी को अपने बैड लक यानी कि बुरी किस्मत, अपने बैड लक यानी कि बुरी किस्मत या फुलिशनेस, अपनी बेवकूफ़ी की ये स्टोरी है, ये मत सुनाना। इस तरह से जो हमारी स्टोरी है GAME OF CHANCE, वो यहाँ पर कंप्लीट हो जाती है। किस तरह से एक शॉपकीपर ने, अ, ही दे प्ले ट्रिक्स, उन्होंने उस पर चाल चली और उसको क्या बनाया, फुलिश बनाया। तो अंकल ने लास्ट में बोला कि अपने बैड लक की या फुलिशनेस की स्टोरी किसी को मत सुनाना, गुड लक या बैड लक जैसी कोई चीज़ नहीं होती। उस शॉपकीपर ने रशीद को, जो स्टोरी में करेक्टर है मेन, उसको बेवकूफ़ बनाया था। और इस स्टोरी के मेन तीन थ्री करेक्टर्स कौन हो गए, रशीद, भैया और जो अंकल है। और यहाँ पर आकर आप हमारी जो स्टोरी है वो फिनिश हो जाती है। I hope आपको ये स्टोरी अच्छे से समझ में आ गई होगी, द GAME OF CHANCE.